हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका इस प्यारे से परिवार sansarpur में, जिसमें हम आज की क्लास में हम लोग आज से ही शुरू करेंगे कक्षा छः की गणित, जो कि रेगुलर आपको इसी समय पर क्लास मिलती रहेगी। ठीक है, पूरी गणित आपको हम कक्षा छः की बताएंगे, एक भी क्वेश्चन, एक भी चैप्टर मिस नहीं होगा। ठीक है, इसलिए आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक, शेयर और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपका ही फायदा है। फायदा ये है कि आपको कक्षा छः की तो सारी क्लासें मिलेंगे ही मिलेगी। हमने कक्षा सात की, आठ, नौ, दस और यहाँ तक कि बारह तक की क्लासें हमने मैथ की आपको उपलब्ध करवा चुके हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ने से पहले सबसे पहले हम जानेंगे इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार ये होते क्या हैं। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लिखेंगे इकाई। क्या लिखेंगे? इकाई। ये बहुत जरूरी है, ये आपको पता ही होना चाहिए। इकाई मात्र होता है एक। फिर उसके बाद हो जाएगा दहाई, ये हो जाएगा आपका दहाई। दहाई में होता है दस। फिर लिखेंगे सैकड़ा। ठीक है, सैकड़े में होता है सौ। फिर लिखेंगे हजार। हजार का मतलब होता है एक हजार। कितना होता है? एक हजार। फिर लिखेंगे दस हजार, दस हजार। अब इसमें एक जीरो बढ़ा दीजिएगा तो आपका हो जाएगा क्या? दस हजार। अब पढ़ा कैसे जाता है, ये अंक लिखे हो तो पढ़ते कैसे हैं? पढ़ते पीछे साइड से, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। ठीक है, फिर लिखेंगे लाख। क्या लिखेंगे? लाख। तो आप इसमें एक जीरो बढ़ा दीजिएगा, एक दो तीन चार पाँच। फिर लिखेंगे दस लाख, दस लाख। इसमें एक जीरो बढ़ा दीजिएगा, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच छः। फिर लिखेंगे दस लाख के बाद क्या हो जाएगा? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख। इस बार आ जाएगा आपका करोड़। क्या आ जाएगा? करोड़। ठीक है, अब इसमें एक जीरो बढ़ा दीजिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब आ जाएगा आपका दस करोड़, दस करोड़। एक जीरो बढ़ा दीजिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये हो जाएगा आठ। ठीक है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़। अब आप अरब दस अरब भी लिख सकते हैं, चलिए लिख देते हैं। ठीक है, जबकि आपके लिए इतना ही काफ़ी है अरब। इसमें एक जीरो बढ़ा दीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसमें है नौ। फिर उसके बाद हो जाएगा दस अरब, दस अरब। ये आपको याद होना ही चाहिए, नहीं याद तो याद कर लीजिएगा। अब इसमें दस जीरो हो जाएंगे, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। आपको इसी प्रकार से याद करना है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ अरब दस अरब। ठीक है, अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है चार सौ सत्ताईस। आपको गिनती आनी चाहिए, आपने एक से कक्षा एक से पाँच तक में गिनती तो आपने पढ़ी ली होगी, गिनती आपको हंड्रेड परसेंट आती होगी। ठीक है, और हिंदी में लिखना भी, गिनती में लिखना भी आना चाहिए। क्वेश्चन में कहा गया कि निम्नांकित संख्याओं, संख्याओं को संख्यांकों में व्यक्त कीजिए, यानी ये आपके हिंदी में लिखे गए हैं, इसको हमें गिनती में कन्वर्ट करना है। ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे आंसर चार सौ सत्ताईस, तो ये आपका हो जाएगा सिंपल सा चार सौ सत्ताईस। उसके बाद दूसरा आंसर है आपका तीन हजार पाँच सौ एक, तो ये हो जाएगा तीन हजार पाँच सौ एक। आप पढ़ लीजिए, इकाई दाई सैकड़ा हजार, तीन हजार पाँच सौ एक, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह तो बहुत ही आसान है, एक सौ पंद्रह। उसके बाद हो जाएगा आपका चौथा आंसर उन्यासी हजार उनतीस, उन्यासी अस्सी यानी एक कम अस्सी, उन्यासी हजार उनतीस। देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, उन्यासी हजार उनतीस। ठीक है, तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन बच्चों। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एक के बाद अब हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर दो और तीन, इन दोनों क्वेश्चनों को हम एक साथ सॉल्व करेंगे। ठीक है, दूसरे नंबर के आ नंबर में कहा गया कि निम्नांकित संख्याओं को शब्दों में लिखिए। तो ये चार क्वेश्चन है, इन्हें हमें शब्दों में लिखना है। हमने शुरुआत में ही आपको इकाई दहाई किस प्रकार से पढ़ना है हमने सिखा दिया था। ठीक है, तो यहाँ पर लिखा गया है इकाई, देखिए पढ़िए कितना है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, कितना पहुंच रहा है हजार, यानी यहाँ पर कितना लिखा है सात, क्या पढ़ेंगे सात हजार, तो यहाँ पर लिखेंगे सात हजार। उसके बाद देखिए यहाँ पर कोई अंक तो है नहीं कि उसे हम कुछ पढ़ें, ठीक है, तो ये जीरो है, ये आपको बचता कितना उन्नीस, तो सात हजार उन्नीस कितना हो जाएगा उन्नीस, ठीक है। इसके बाद दूसरा नंबर इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, इस बार दस हजार दहाई में जा रहा, तो ये आपका हो जाएगा तेईस हजार, तेईस हजार तेरह केवल है, कितना है तेरह। इसके बाद तीसरा नंबर इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, ये कितना है उनहत्तर, तो लिखेंगे उनहत्तर हजार, उनहत्तर हजार। उसके बाद कितना है उनहत्तर हजार तीन सौ, इकाई दहाई सैकड़ा कितना है तीन सौ, तीन सौ कितना है उन्यासी, तो ये लिखेंगे उन्यासी, ठीक है। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, कितना पहुंच गया लाख, तो ये हो जाएगा आठ लाख, आठ लाख, आठ लाख लिख गया। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, कितना पहुंच रहा दस हजार, तो पढ़ेंगे तिरानवे हजार, ठीक है, तिरानवे या तिरानवे हजार, तिरानवे हजार कितना है उनसठ है, तो लिखेंगे उनसठ, ठीक है। चलिए अब इसके बाद ये आपके ब नंबर, इसमें भी यही कहा गया कि शब्दों में लिखना है, लेकिन ये आपका सौ है जिसे हम पढ़ते हैं एक सौ भी पढ़ते हैं, तो लिखेंगे एक सौ। ये आपका एक हजार है, एक हजार। ये इकाई दहाई सैकड़ा हजार हजार लाख दस लाख, ये आपका दस लाख है, दस लाख। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, ये है एक करोड़, एक करोड़, ठीक है। अब तीसरे प्रश्न में क्या कहा गया, कहा गया कि निम्नांकित संख्याओं में अंकों को छांटिए, यानी ये आपकी टोटल संख्या जिसमें इकाई और दहाई है, इसमें अंक अलग-अलग लिखने हैं। एक अंक आपका एक है, और दूसरा अंक आपका जीरो है। इसमें भी आपका एक है और एक है। अट्ठारह में अंक आपका एक है और आठ है। जीरो में तो मात्र जीरो ही है और तीन में मात्र तीन है। केवल हमें इतना ही करना था। ठीक है, तो आपको क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। तो क्वेश्चन नंबर दो और तीन के बाद हम लोग सॉल्व करेंगे बच्चों इसके आगे के क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर चार, पाँच और छह देखिए बच्चों, बहुत बेस्ट क्वेश्चन है और आपको बहुत अच्छे समझ में भी आएंगे। देखिए क्या लिखा गया क्वेश्चन नंबर चार में, एक दो तीन से बनने वाली तीन अंकों की सभी संख्याएं लिखिए। ठीक है, और कहा गया जबकि अंकों की पुनरावृत्ति ना हो, यानी बार बार उसी अंक को रिपीट नहीं करना। ठीक है, अंक को रिपीट नहीं करना है। तो चलिए लिखेंगे उत्तर। अब देखिएगा कितनी संख्याएं बनेंगी। सीरियल से पहले लिखिए एक दो तीन, यानी कितनी होगी एक सौ तेईस। अब इन अंकों को बदल लीजिए, ये वाले को तीन दो, ठीक है, एक के बाद आप अब पहले दो रख लीजिए, फिर एक, फिर तीन, दो। अब यहाँ पर लिख दीजिएगा इकतीस। इसके बाद आप तीन वाला लीजिए, पहले शुरुआत में एक है, यहाँ भी एक है, दो है, दो है, अब उसके बाद आप तीन, तीन के बाद कौन से बचते हैं, दो अंक बचते हैं जो कि आपके हैं एक और दो है, तीन सौ बारह और तीन सौ इक्कीस। ये छह अंक है। देखिए पुनरावृत्ति भी नहीं हो रही है और आराम से हमने इनको लिख भी लिया। ठीक है, और पांचवें नंबर का उत्तर देखिएगा। पांचवें नंबर पहले क्वेश्चन पढ़िए क्या लिखा गया है। लिखा गया जीरो तीन पाँच से बनने वाली तीन अंकों की सभी संख्याएं लिखिए जब अंकों की पुनरावृत्ति ना हो। ठीक है, तो देखिए पहले हम इस प्रकार से नहीं लिख सकते। अब आप कहेंगे क्यों नहीं लिख सकते, जीरो पहले रखने का मतलब है कि ये अभी भी अंक आपके दो ही हैं। समझ में आया कि नहीं? पहले जीरो नहीं रख सकते हैं क्योंकि ये दो अंक की बन जाएगी, तो हमें तीन अंक की चाहिए। तो पहले हम उठाते हैं तीन, ठीक है, और बीच में रखते हैं जीरो और फिर उसके बाद पाँच, फिर तीन, पाँच और जीरो। अब इसके बाद हम लेंगे पाँच, पाँच जीरो तीन, उसके बाद पाँच तीन जीरो। तो पहले हम तीन या पाँच, इसके अलावा और हम कोई अंक नहीं ले सकते, तो यही आपका आंसर होगा। ठीक है, इसके बाद छठा नंबर में देखिए क्या कहा गया, छः सात जीरो पाँच से चार अंकों की सबसे बड़ी एवं सबसे छोटी संख्या लिखिए। तो लिखेंगे सबसे सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या। अब सबसे बड़ी संख्या तब होगी जब सबसे पहले हम सात लिखें। सात के बाद क्या लिख सकते हैं? सात के बाद हम लिखेंगे छः, छः के बाद पाँच, उसके बाद जीरो। ये आपकी सबसे बड़ी संख्या है, ठीक है। और सबसे छोटी संख्या तो लिखेंगे सबसे छोटी संख्या बराबर, पहले जीरो हम रख ही नहीं सकते, पहले जीरो रख देंगे तो वो कितने संख्या कौन सी, तीन अंक की मात्रा होगी। तो सबसे छोटी संख्या आपकी पाँच है, हम दूसरे नंबर पर रख सकते हैं, उसके बाद छः रखिएगा, फिर उसके बाद सात रखिएगा। तो ये आपकी सबसे बड़ी संख्या और ये सबसे छोटी संख्या है। उम्मीद है बच्चों क्वेश्चन नंबर चार, पाँच और छः ये तीनों क्वेश्चन आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आए होंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर छः के बाद हम आगे के क्वेश्चन बेहतरीन तरीके से ही सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सात और आठ और नौ देखिए बच्चों, ये तीन क्वेश्चन आपके बेहतरीन क्वेश्चन है। इसमें लिखा गया है कि पांच अंकों की सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या लिखिए। तो सबसे पहले लिखेंगे सबसे बड़ी संख्या, ठीक है, पांच अंकों की, पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या कौन सी हो जाएगी? आपको पांच नौ लिख देने हैं बस। ये आपकी पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या है। क्या पढ़ेंगे इसको? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे, ठीक है। और सबसे छोटी संख्या पांच अंकों की तो लिखेंगे पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या एक लिखिए, उसके बाद चार जीरो लगा दीजिए, बस ये सबसे छोटी संख्या हो गई। आठवां प्रश्न देखिए, लिखा गया पांच हजार दो सौ इकतीस में प्रत्येक का स्थानीय मान ज्ञात कीजिए। अब स्थानीय मान क्या होता है? स्थानीय मान हर एक का अपना सिस्टमेटिक क्या है, मान है, ठीक है। जैसे इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, ये हजारवें स्थान पर है, यानी इसको जो है हम क्या लिख सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं पाँच हजार। ये आप क्या है आपका पाँच हजार। ये आपको किस किस जगह पर मिलेगा, देखिए आप इसे पढ़ें तो किस जगह पर मिलेगा, देखिए इकाई दहाई सैकड़ा, यानी ये सैकड़े के स्थान पर है आपका है कितना, 200। उसके बाद इकाई दहाई, ये दहाई पर है तो ये आपका कितना है, 30 है, और ये आपका मात्र एक होगा। कैसे लिखना है वो समझिए, ठीक है। इस प्रकार से देखिए, मानिए इधर से लिखना शुरू करें आप, चाहे इधर से लिखना शुरू करें या इधर से, एक ही बात है, ठीक है। तो ये आपको एक लिख देना है क्योंकि इधर एक भी अंक नहीं है, और इसका निकालेंगे तो तीन लिख देना है, इधर जितने अंक उतने जीरो, दो लिख देना है, जितने इधर अंक उतने जीरो, पाँच लिख देना है, इधर इधर कितने तीन अंक हैं तो तीन जीरो। जैसे इसमें देखिए, इसमें कहा है क्वेश्चन नंबर छः में, सॉरी नौ में, छः सौ छत्तीस में दोनों छः के स्थानीय मान ज्ञात कीजिए, यानी इसका भी हमें स्थानीय मान ज्ञात करना है और इसका भी स्थानीय मान ज्ञात करना है। तो छः के बाद कोई अंक नहीं, केवल छः लिखना है। इस छः के बाद दो अंक हैं तो आपको दो जीरो लगा देने हैं, बस ये हो गए आपके स्थानीय मान। इस प्रकार से निकाला जाता है स्थानीय मान, ठीक है। तो उम्मीद है बच्चों कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गए होंगे। इसके बाद जो है आपके मात्र तीन क्वेश्चन बचते हैं और वो आज की क्लास के लास्ट क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ के बाद इसके आगे के क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर दस, ग्यारह और बारह देखिए बच्चों, ये भी क्वेश्चन बेस्ट क्वेश्चन है। इसमें कहा गया कि तीन हजार तीन सौ चौंतीस में तीन के विभिन्न स्थानीय मानों का योगफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले इनके हम स्थानीय मान निकाल लेते हैं केवल तीन के। तो तीन के बाद देखिए कितने अंक हैं, एक अंक है तो आपका एक जीरो लगेगा। फिर इस तीन के बाद कितने अंक हैं आप देखेंगे तो इस तीन के बाद दो अंक हैं तो आपको इसमें क्या करना है, दो जीरो लगा देना है, तीन दो जीरो लग जाएगा। और इस अंक, इसके बाद इस तीन के बाद कितने अंक हैं, तीन अंक, तो तीन जीरो लग जाएगा, ठीक है, तीन जीरो। अब इन्हें करना है आपको योग, तो देखिए आपका जीरो आएगा, ये जीरो आ जाएगा, ये जीरो आ जाएगा और ये आ जाएगा आपका नौ। अच्छा, इसका जोड़ना है, इसको इस प्रकार से थोड़ी ना जोड़ना है, ये हमने केवल स्थानीय मान यहाँ पर निकाल दिए, ठीक है। अब इनको हम जोड़ते हैं, देखिए अब इनको हम जोड़ेंगे इस प्रकार से, ये आपका तीन हजार ऊपर, इसके बाद फिर आपका तीन सौ, उसके बाद आपका तीस, ठीक है। अब इसको जोड़िए, इस प्रकार जोड़ना है। तो देखिए कितना हो जाएगा, जीरो, ये तीन, ये भी आपका तीन, ये तीन, ठीक है, तीन हजार, तीन हजार तीन सौ तीस होगा। इसके बाद इसमें देखिएगा क्या कहा गया है ग्यारह नंबर में, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार बाईस हजार दो सौ बाईस में प्रत्येक दो का स्थानीय मान ज्ञात कीजिए, इनका योग फल भी ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो इसके हम स्थानीय मान देखें, केवल पहले स्थानीय मान निकालते हैं, आपका दो हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका दो, और दो के बाद एक अंक है, इसके बाद दो अंक होगा तो दो जीरो, इसके बाद तीन अंक है तो आपका तीन जीरो, और इसके बाद आपका कितना अंक है, चार अंक है तो आपका कितना हो जाएगा, चार जीरो, ठीक है। अब इनको आप जोड़िएगा, इस प्रकार से जोड़ना है, चार अंक आपका चार जीरो, उसके बाद आपका दो हज़ार है, फिर दो सौ है, उसके बाद बीस है, फिर दो है। इसको आप जोड़ेंगे तो ये वही आ जाएगा जो आपको पहले देखने को मिला था, ठीक है। अब बारह नंबर देखिए, इसमें कहा गया कि 545 में प्रयुक्त प्रथम पाँच तथा द्वितीय पाँच के स्थानीय मानों का अंतर ज्ञात कीजिए। इसका स्थानीय मान यदि आप निकालेंगे तो निकल के आएगा 500, इसका स्थानीय मान मात्र पाँच निकल के आएगा, ठीक है। अब इसके हम अंतर निकालते हैं तो 500 माइनस पाँच बराबर कितना हो जाएगा, चार सौ पंचानवे, ये हमसे पूछा गया था, ठीक है। तो उम्मीद है बच्चों कि एक से बारह तक के सारे क्वेश्चन अभ्यास एक के ए पूरी तरह से आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। और कल की क्लास में अभ्यास एक का बी हम लोग पूरी तरह से सॉल्व करेंगे, तो कल की क्लास का बच्चों वेट कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।